जय हिंद दोस्तों, Jharkhand उत्पाद सिपाही या Jharkhand police का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए है खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, टोटल 22 सेंटर बन चुका है और 22 सेंटर में रजिस्ट्रेशन नंबर आपका दे दिया गया है कि कौन कौन से सेंटर में आपका भर्ती होगा और कब होगा। Day one, day one, day two के 22 में दिया हुआ है। अभी स्पेसिफिक डेट नहीं आया है, मगर अभी तक ये सबसे इम्पोर्टेंट एक तरह से कहिए अपडेट है कि Jharkhand उत्पाद सिपाही या Jharkhand police में जो आने वाला है उसके लिए ये सबसे बेहतरीन नोटिफिकेशन हो सकता है। इसके विषय में पहले पुराना चीज़ को समझेंगे कि क्या हुआ था और क्या हो रहा है और क्या हो सकता है उसके विषय में। ये Jharkhand उत्पाद सिपाही का, इसका अगर आपको पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखना है तो डिस्क्रिप्शन पर rc physical academy का Telegram चैनल है, उसमें जाके ज्वाइन करके आप Telegram चैनल पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं और डिफेंस से रिलेटेड सारा अपडेट वहाँ पे मिलता रहता है, डेली करंट अफेयर्स भी वहाँ पे मिलेगा, तो आप जाके वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देखिए और आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है कब होगा और कहाँ से उसका रजिस्ट्रेशन कहाँ पे आपका चेक हो सकता है और कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपका रनिंग होगा उसको लेके। एक दिन में मात्र 2000 बच्चे आएंगे। जैसे हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि दौड़ आपका ग्राउंड पे होगा या रोड पे होगा, अभी तक समझ में आ रहा है जिस हिसाब से कम संख्या को टारगेट किया गया है, मोटा मोटी 2000 के आसपास में, मतलब ढाई सौ ढाई सौ करके भी अगर रनिंग कराया जाता है तो R D, R F D I के हिसाब से चिप लगा के दौड़ होगा। लास्ट टाइम भी जो आपका 22 सेंटर बना था उसके विषय में भी वीडियो बना के बताए थे कि 22 सेंटर बन चुका है उत्पाद सिपाही का, तो उस सेंटर का रिजेक्शन मेनली जो कारण बना था उत्पाद सिपाही का रिजेक्ट होने का सेंटर का, तो उसमें सबसे मेन कारण था आपका ये आर एफ डी आई का जो चीप सेक्टर वाला चीज़ जो होता है वो सारा चीज़, टेक्नोलॉजी वाला चीज़ को पूरा अप्रूवल नहीं मिल पा रहा था या पूरा स्टोरेज नहीं कर पा रहे थे, पूरा जमा नहीं हो पा रहा था। अब उन सभी चीज़ों, उन सभी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन कर लिया गया है, मतलब सभी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन कर दिया गया है। अब उसी पर काम करना है और अब मोटा मोटी 2000 के आसपास का संख्या बुलाया जा रहा है, मतलब पीईटी होगा सबसे पहले, दौड़ होगा बॉयज़ का आपका 10 किलोमीटर, गर्ल्स का आपका 5 किलोमीटर, गर्ल्स का टाइमिंग है आपका मात्र 40 मिनट, जो कि Jharkhand police में कम कर दिया गया है। तो उत्पाद सिपाही में जो नोटिफिकेशन था 40 मिनट का, वो 40 मिनट ही है। 10 किलोमीटर बॉयज़ का है वो 60 मिनट है, वो भी अगर अभी तक जहां तक चांसेस लग रहा है, जिस हिसाब से संख्या कम बुलाया जा रहा है उस हिसाब से रोड पर नहीं होके ग्राउंड पर होगा, और वो भी आर एफ डी आई मेमोरी या फिर टेक्नोलॉजी के हिसाब से। तो अब क्या होना है, पुराना इसमें दो केसेस है दोस्तों। उत्पाद सिपाही जो एक पुराना 2017 वाला जिसमें कोर्ट केस चल रहा है, उसका अभी तो कोई डिक्लेरेशन नहीं है, उसका क्या हुआ या क्या हो रहा है उसके विषय में कोई जानकारी नहीं है। मगर उत्पाद सिपाही का जो सेंटर बना था उसका रिजेक्शन होने के बाद में फिर से सेंटर बन रहा है और अब जो नया सेंटर बन रहा है उसमें बाईसों सेंटर का दे दिया गया है। उसमें किसका किसका रजिस्ट्रेशन और कब होगा, day one, day two, day three, total 12 दिन में उत्पाद सिपाही का दौड़ ख़त्म होना है, Physical प्रक्रिया पूरा ख़त्म होना है, उसी बीच में दो चीज़ होना है आपका पीईटी और PST, height weight chest boys के लिए और गर्ल्स के लिए हाइट एंड वेट, ये दो चीज़। और बॉयज़ के लिए 10 किलोमीटर रनिंग, गर्ल्स के लिए आपका 5 किलोमीटर का रनिंग, ये चीज़ होगा आपका सबसे पहले। उसके बाद में 10-15 दिन या फिर एक आध महीना के आसपास में टाइम मिलेगा आपको Physical के तुरंत बाद में आपका रिटर्न और medical प्रोसेस करने के लिए। मगर अब इन सब चीज़ों को देखते हुए अब भी बहुत सारा नोटिफिकेशन या ट्वीट या फिर समाचार पत्र में भी आप लोग लगातार देखते आए हैं, Jharkhand police ये, Jharkhand police उत्पाद सिपाही ये वगैरह सारा चीज़ आप लोगों के दिमाग में चुनाव के विषय में भी है कि जल्दी चुनाव हो जाएगा तो क्या वैकेंसी कंप्लीट हो पाएगा नहीं हो पाएगा। देखिए, आप लोगों का सोचना बिल्कुल भी जायज़ है, मगर भी इस तरह का नोटिफिकेशन या इस तरह का अपडेट को आप लोग डिनाई बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए तैयारी को आप लोगों को एक कदम और ऊंचा उठाना पड़ेगा, एक कदम और पक्का करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक जिस हिसाब से अपडेट चल रहा है, लगातार कुछ ना कुछ अपडेट आ रहा है, उस हिसाब से लग रहा है। और लगातार सीएम साहब का भी अगर देखा जाए तो जहाँ पे भी आप चुनाव रैली देखें या फिर समीक्षा मीटिंग देखें, उसमें सबसे ज़्यादा जो मेन इम्पैक्टफुल उनका भाषण में पॉइंट आउट रहता है या पॉइंट रहता है वो है सेना सैनिक भर्ती के विषय में, सिपाही भर्ती के विषय में। तो Jharkhand police वाले भी बच्चे बिल्कुल परेशान ना हो। जैसे उत्पाद सिपाही तुरंत होता है, आप समझ के चलिए कि पाँच लाख व्यक्तियों को मात्र बारह दिन के अंदर में सब कुछ को क्लियर कराया जा रहा है, तो मोटा मोटी समझ के चलिए पंद्रह लाख को भी मोटा मोटी एक महीना के आसपास में दो हज़ार बुलाया जा रहा है, तो तीन हज़ार के आसपास में भी अगर बुलाया जाएगा तो पंद्रह से बीस दिन में ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना चलेगा Jharkhand police का Physical और टोटल क्लियर हो जाएगा। तो बिल्कुल परेशान मत होइए, अभी भी बहुत अच्छा टाइम है और अभी भी आप पक्का तैयारी करके अपना Jharkhand police का जो सपना है उसको कंप्लीट कर सकते हैं, आपका उत्पाद सिपाही का जो सपना है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। ये चीज़ है दोस्तों कि दो तीन साल उत्पाद सिपाही के लिए बहुत सारे बच्चे मेहनत कर रहे हैं, बहुत सारे बच्चियां मेहनत कर रही हैं। हो सकता है कि ये वैकेंसी तुरंत में क्लियर हो जाए, जो कि उतना दिनों का मेहनत और उतना दिनों का इंतजार आपका ख़त्म हो जाए। अभी इस सीक्वेंस में माइंडसेट आपका ज़रूर बन गया होगा कि Jharkhand में ऐसा कुछ नहीं होता है, केवल झूठ है, ये नोटिफिकेशन बहुतों बार देखे हैं हम, ये वो बहुत सारा चीज़ आपके मन में आता होगा। नो डाउट ये सारा चीज़ आपके मन में रहना भी चाहिए, मगर अगर आप एक अभ्यर्थी हैं तो इन सब चीज़ों से आपका कोई मतलब नहीं है। आपका नोटिफिकेशन और आपका Physical एग्जामिनेशन और डेट पर बहुत ज़्यादा मेन फैक्टर है, क्योंकि अगर मान लीजिए एडमिट कार्ड आता है और 10 से 15 दिन का टाइम मिलता है और मात्र आपका तैयारी को उतना ज़्यादा मुकाम तक नहीं पहुंचा पाएंगे और आपका फिजिकल तुरंत स्टार्ट हो जाएगा। तो आप किसी को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, ना सीएम साहब को, ना सरकार को, ना अपने आप को, कहीं पे भी नहीं। तो उसमें बहुत ज़्यादा मेन फैक्टर हो जाएगा कि आप शुरू से अगर अभी भी बीच में छोड़ दिए थे या स्टार्ट कर रहे हैं तो जितना जल्दी फिजिकल स्टार्ट कीजिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है फिजिकल। और उत्पाद सिपाही में पाँच सौ तिरासी सीट है दोस्तों, बहुत अच्छा वैकेंसी है ऑल ओवर Jharkhand के लिए। अच्छा से मेहनत करेंगे तो आप उत्पाद सिपाही का सिलेक्शन तक जाएंगे। इसके तुरंत बाद में, जैसे पिछले बार भी सीएम साहब का नोटिफिकेशन भाषण, समीक्षा भाषण, समीक्षा मीटिंग में भी ये भाषण आया था कि तुरंत में जैसे उत्पाद सिपाही तुरंत खत्म होगा और उसका तुरंत बाद में फिजिकल होगा Jharkhand police का। अगर मेरे अकॉर्डिंग, जहाँ तक मेरा एक्सपेक्टेशन है, जिस हिसाब से अभी चल रहा है या फिर इन मतलब अंदर से जिस तरह से बात निकलता है उस हिसाब से पहले होगा उत्पाद सिपाही का फिजिकल, उसके तुरंत बाद में आपका होगा Jharkhand police का फिजिकल। जैसे Jharkhand police का फिजिकल चलता रहेगा उसके तुरंत बाद में आपका उत्पाद सिपाही का एग्जामिनेशन होना है। फिर जैसे उत्पाद सिपाही का ये सीक्वेंस वाइज में चलेगा, उत्पाद सिपाही का फिजिकल, Jharkhand police का फिजिकल, उत्पाद सिपाही का एग्जामिनेशन, फिर Jharkhand police का एग्जामिनेशन। ये आशा है भगवान कृपा से इस तरह से हो भी और सब कुछ क्लियर हो और आप लोगों का जो सपना है Jharkhand police और उत्पाद सिपाही का बनने का, वो सपना पूरा हो, आप लोगों का मेहनत सफल हो। तो लगातार तैयारी करते रहिए। ये नोटिफिकेशन आपको RC physical academy Telegram channel पे मिल जाएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपको हर तरह का Jharkhand police या डिफेंस से रिलेटेड सारा अपडेट आपको rc physical academy में मिलता रहे। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए rc physical academy को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।